तोड़ कर कोई मानक नहीं आए हैं, अपने हिस्से कथानक नहीं आए हैं। कोई झूठी कहानी नहीं बनाई हमने, हमने हमारी मेहनत से जो करना चाहा वो कर रहे हैं, आगे भी करते रहेंगे कि तोड़ कर कोई मानक नहीं आए हैं, अपने हिस्से कथानक नहीं आए हैं। जिंदगी ने मुसलसल पुकारा हमें, आपने ही मुसलसल पुकारा हमें, हम यहाँ तक अचानक नहीं आए हैं, हम यहाँ तक अचानक नहीं आए हैं।
वाह।
प्रदीप चौबे कहीं कहते हैं, वो आज सबसे सही जगह है, मैं हर जगह पढ़ता हूँ लेकिन सबसे सही जगह वो बात है कि खुद से बातें कर सकें ऐसा घर में एक कोना ज़रूरी है। आदमी का दर्द समझने के लिए आदमी का होना ज़रूरी है, आदमी का दर्द समझने के लिए आदमी का होना ज़रूरी है। देखिए अभी तक सारे कवि जो थे, पंकज राठी भैया यहाँ आ गए हैं, मैं आपको बाहर लेने नहीं आ पाया उसके लिए माफ़ी। यहाँ पर मेरी सारी टीम के लोग, हमारे दिनेश सोनी भैया, शाहनवाज भाई, अनुज भाई और विशाल भैया, रजनी मैम, हम सब लोगों ने खूब मेहनत की है। बहुत सी हम लोगों में वो लड़ाइयाँ भी हुई, लेकिन इतना अच्छा कार्यक्रम करने के लिए आप सबको बहुत धन्यवाद। सारे के सारे कवि आशावादी थे, मैं अपनी पीढ़ी का अकेला निराशावादी कवि हूँ जो प्रेम के लुटे पीटे गीत गाता हूँ। उन्हीं से कुछ अब थोड़ी देर हूँ, बाकी सब लोगों को सुनना है। मेरी भूमिका इतनी थी कि मैं आपको धन्यवाद कर सकूँ। कुछ मुक्तक और एक गीत सुनाकर अपनी जगह लूँगा। सुनिए कि प्यार अंधियार था तो अंधेरे हुए, ऐसे कितने हैं जिनके सवेरे हुए।
वाह।
इनके लिए एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए। ये सब लोग वो हैं जिनके कारण ये kavi sammelan हो पाया है। आ, इतने खराब दौर में भी ऐसी कविताएं यहाँ पर हो रही है कि इतने निस्सार में ये बड़ी बात है, ऐसे संसार में ये बड़ी बात है, आप हैं आप में बात ये आम है, आप हैं प्यार में ये बड़ी बात है। कि आप हैं प्यार में ये बड़ी बात है कि प्यार अंधियार था तो अंधेरे हुए, ऐसे कितने हैं जिनके सवेरे हुए, हम तो दुनिया से कब के रिहा हो गए, ये तेरे लोग हैं हमको घेरे हुए, ये तेरे लोग हैं हमको घेरे हुए।
वाह, क्या कहने,
के जो भी बिगड़ा सवारा नहीं जा सका, कर्ज कोई उतारा नहीं जा सका, हमने तुमको ही जीवन किया और फिर हमसे जीवन भी हारा नहीं जा सका, हमसे जीवन भी हारा नहीं जा सका।
वाह।
कि सब जो कहते हैं सुनने की कोशिश में हूँ। महेन के लिए मैं बहुत खुश हूँ कि वो इतने बड़े मंच पर पहली बार आया। उसने जो बात कही और फेसबुक पर लिखा भी था कि सब जो कहते हैं सुनने की कोशिश में हूँ, अब मैं चुपचाप रहने की कोशिश में हूँ। सब कहा जा चुका, कुछ ना कहने को है, बस इसी दुख को कहने की कोशिश में हूँ। सब कहा जा चुका, कुछ ना कहने को है, बस इसी दुख को कहने की कोशिश में हूँ। एक गीत से आपको जोड़ता हूँ, वो गीत है, या दो मुक्तक पहले सुना देता हूँ, फिर गीत पढ़ के अपनी जगह लूंगा। जी, तुम्हारे लिए के कुछ मुक्तक पढ़ देता हूँ, लेकिन ये पहली पंक्ति से आप मेरे साथ गाएंगे। ऐसा मैं भ्रम पाल के गाना शुरू करता हूँ, आप मेरे साथ गाइएगा कि मुझ में थी एक विकलता, द्वार दीपक सजलता, और जो होता पता तुम यहीं आओगे, मैं ना घर से निकलता।
वाह,
ये मैं ना घर से निकलता तुम्हारे लिए। और आपको समर्पित है कि कितने चेहरे बनाए तुम्हारे लिए, सारे करतब दिखाए तुम्हारे लिए, यूं तो दुनिया को भी खूब भाए, मगर हम कहानी में आए तुम्हारे लिए, हम कहानी में आए तुम्हारे लिए।
तुम्हारे लिए।
जीवन की चार स्थितियां होती है, वो भी आप किसी को समर्पित कर दें, उससे बड़ा समर्पण कोई नहीं है कि युद्ध की ओर बढ़ता तुम्हारे लिए, सुनिएगा कि युद्ध की ओर बढ़ता तुम्हारे लिए, जीतता या कि मरता तुम्हारे लिए, और सुलह की जो उम्मीद होती तो मैं तुमसे भी बात करता तुम्हारे लिए, तुमसे भी बात करता।
तुमसे भी।
इस श्रृंखला का अंतिम मुक्तक है उस आपके पवित्र प्रेम के नाम के आपने सारी कोशिशें किसके लिए की कि ये सारी कविता करना, कला को जीना एक पुण्य को ढोने के बराबर है कि पुण्य भी ढोए अनगिन तुम्हारे लिए, बिन जिए रह गए दिन तुम्हारे लिए। और गाइएगा साथ कि सारी दुनिया गई जाने किसके लिए, हम गए स्वर्ग लेकिन तुम्हारे लिए, हम गए स्वर्ग लेकिन।